चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो हमारी Economics की सीरीज चल रही है, इसका पार्ट नंबर 24। देखिए आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है, क्योंकि आज इसमें जानेंगे कि जो सभी देश हैं वो कौन सी प्रणाली अपनाते हैं नोट जारी करने में, यानी कि नोट जारी किए जाते हैं। हमारे देश की सेंट्रल बैंक है और सरकार है वो नोट जारी करती है। ओके, तो जो नोट जारी करती है तो हर देश, सभी देश हैं कोई ना कोई सिस्टम को अपनाते हैं, कोई प्रणाली अपनाते हैं। तभी ऐसे नहीं कि ऐसे करके मशीन लिया और फोटोकॉपी की तरह नोट छाप दिए, ऐसा नहीं होता है। ओके, तो इसके लिए पूरा जो विश्व है, पूरा वर्ल्ड है, वो दो तरह के लगभग में जो सिस्टम है वो अपनाता है। नंबर एक है अनुपातिक आरक्षी प्रणाली, दूसरा है न्यूनतम आरक्षी प्रणाली। देखिए जो विकसित देश हैं वो इस वाले फर्स्ट वाले को अपनाते हैं, और जो अल्प विकसित देश हैं या फिर विकासशील देश हैं जैसे कि भारत भी, वो सेकंड वाला अपनाता है, मतलब न्यूनतम आरक्षी प्रणाली अपनाता है। हम दोनों के बारे में बात करेंगे। जैसे अभी वर्तमान में जो करेंसी चलती है, ये क्यों अपनाना पड़ता है ये भी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जो वर्तमान में जो मुद्रा चलती है ये मानक मुद्रा है। जैसे ये क्या है, ये एक पेज ही तो है, हमने मान लिया है ये पेज की वैल्यू दो सौ रुपये है। क्या इस पेज की वैल्यू दो सौ रुपये, दो सौ रुपये में तो आपको इतने मोटी मतलब कॉपी मिल जाएगी जिसमें बहुत सारे पेज होंगे। तो ये क्या है, ये एक मानक मुद्रा है कि हमने मान लिया है कि हाँ ये दो सौ रुपये का ये नोट है, इसकी वैल्यू दो सौ रुपये है। इसी तरह आप, आप सोचिए दस, दस हजार का नोट है, जिसके पास ये होगा, अब ये सोचो ये तो बंद हो गया ना दस हजार का नोट, ये पहले चलता था, मैंने कल वाली वीडियो में बताया था ना कि 1978 में इसको बंद कर दिया गया और नाइनटीन फोर्टी, 1954 में इसको जारी किया गया था। ओके, अब ये सोचिए ये दस हजार का नोट है और आप ले जाइए कि भैया ये दस हजार का नोट दे दो और हमको दस हजार रुपए का सामान दे दो, भगा देगा। क्यों? कहेगा अरे भैया रद्दी में देना है तो दे दो वरना भाग जाओ। ओके, तो ये दस रुपए क्या है, ये मानक मुद्रा थी ना, ये इस पेपर की वैल्यू नहीं है, बल्कि एक गारंटी दी गई थी कि ये दस, दस हजार रुपए है, एक कागज है। और जैसे पहले जो सिक्के चलते थे ना, वो सिक्के मानक मुद्रा नहीं होकर के बल्कि वेट पर होते थे। जैसे सोना का जो सिक्का होता था, सोना होता था, मतलब जितना उसका वेट है उसी के अनुसार उसका मूल्य होता था। ओके, अब जैसे वो सिक्का मान लेते हैं वो बंद भी हो गया, लेकिन आप उस सिक्के को ले जा करके किसी सुनार के पास ले जाएंगे, वो ले लेगा, उतने ही रुपए का ले लेगा, भले ही उस पे जैसे लिखा हुआ है सौ रुपए। ओके, और सौ रुपए के बराबर का ये सोना होगा, उस पे सौ रुपए लिखा होगा। और मानते हैं ये सौ रुपए बंद भी कर दिया गया तो कोई बात नहीं, आप इसको लेके जाइए, सौ रुपए का जो सिक्का होगा सोने का लेके जाइए और सुनार के पास जाइए, वो पिघला करके वो ले लेगा सौ रुपए का। ओके, तो ये मानक मुद्रा नहीं है, ये मानक मुद्रा ए है क्योंकि हमने इस पर मान लिया है, इसीलिए हमको ये रखना पड़ता है। अब जैसे रखना क्यों पड़ता है, अब इसमें देखिए यहाँ पर एक कोटेशन दी रखी है, देखिए आप भी अपने नोट में देख सकते हैं, आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो परेशान ना होइए, हर किसी के पास नोट होते हैं तो आप लोग उस पर देख लीजिए। इस पर लिखा है मैं धारक को दो सौ रुपये अदा करने का वचन देता हूँ और नीचे सिग्नेचर है गवर्नर के उर्जित पटेल। ओके, इन्होंने वचन दिया है कि मैं आपको ये नोट है अगर आपके पास तो मैं आपको दो सौ रुपये मूल्य की कोई भी चीज दे सकता हूँ। अब देखिए अब क्या हुआ, आरबीआई ने दो सौ रुपये का नोट जारी किया। ओके, अब वो इसके बदले में एक कोष रख लेती है। अब एक कोष में क्या रख सकती है, वो सोना रख सकती है, ओके, या फिर विदेशी मुद्रा रख सकती है। अब एक पप्पू टाइप का लोग था, उसके पास ये दो सौ रुपये था, उसने कहा अरे ये तो खाली पेज है। ओके, अब वो आरबीआई के पास गया, आरबीआई से बोला भैया ये नोट का हम कुछ नहीं करेंगे, ये आप रख लो। तो आरबीआई क्या करेगी, इस नोट को रख लेगी और इसके बदले उसके पास कोष है, उसने कहा आप परेशान ना होइए, हाँ, ये नोट है, एक कागज है, लेकिन इसकी वैल्यू दो सौ रुपये है, क्योंकि हमने जब इसको जारी किया तब हमने इसके बदले एक कोष रख लिया सोना और विदेशी मुद्रा के रूप में, तो आप हमें ये दो सौ का नोट दे दीजिए और इसके बदले में जो हमने कोष में पैसे रखे हैं वो आपसे, हाँ, आप हमसे ले लीजिए। ओके, लेकिन ऐसा जनरली नहीं होता ना कि कोई लोग ऐसे लेके जाता है कि पैसा हमको ये सोना दो आरबीआई से, नहीं बोलता ना, क्योंकि जो नोट है वो हर जगह लीगल है, अगर कोई नहीं लेता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन ये क्या होता है कि आपको कोष एक रखना पड़ता है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ कभी तो आप कहाँ से पैसा देंगे, कहाँ से क्या चीज़ देंगे, इसीलिए कोष रखा जाता है। ओके, अब हम लोग इसकी बात करते हैं। चलिए, अब न्यूनतम आरक्षी प्रणाली और अनुपातिक आरक्षी प्रणाली क्या है। अब देखिए अनुपातिक आरक्षी प्रणाली होता है प्रोपोर्शनल रिजर्व सिस्टम इसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है, अगर किसी को मानते हैं भारत में अगर इस प्रणाली को अपनाया जाता होता भारत में, तो अगर आरबीआई को एक हजार रुपये नए नोट जारी करने थे मान लीजिए, तो उसे एक कोष रखना पड़ता एक हजार रुपए की वैल्यू के बराबरी, एक कोष रखना पड़ता जिसकी वैल्यू कितनी होती एक हजार रुपए। ओके, और इसमें वो क्या रख सकती थी, सोना रख सकती थी, या फिर इसकी वैल्यू के बराबर विदेशी मुद्रा रख सकती थी, जैसे कि डॉलर, यूरो, येन। ओके, विदेशी मुद्रा रख सकती थी या फिर और कुछ भी रख सकती थी। ओके, जैसे बहुमूल्य वस्तुएं हो गई, कुछ भी रख सकती थी। लेकिन अब क्या हुआ, अब देखिए अब इसमें क्या हुआ, न्यूनतम आरक्षी प्रणाली में क्या है, दूसरा वाला भी हम देख लेते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें कितने भी नोट जारी किए जाएं तो उसमें एक सिर्फ न्यूनतम इसमें लगाए ना, मिनिमम आरक्षी, मतलब एक मिनिमम कोष रखना पड़ेगा, उसके बाद आप कितने भी नोट जारी कर सकते हैं। अब इसमें क्या करना होता है कि आरबीआई है वो नोट जारी करना चाहती है, तो इसमें क्या देती है कि हम भैया सिर्फ सौ रुपए, सौ रुपए के बराबर एक कोष रखेंगे।
एक सौ रुपए के बराबर एक कोष रखेंगे। इस कोष में क्या रख सकती है, सोना, विदेशी मुद्रा या फिर कोई भी बहुमूल्य चीज रख सकती है। अब वो सिर्फ सौ रुपए का ही एक कोष रखेगी और उसके बाद फिर वो चाहे जितने नोट चाहे जारी करेगी, चाहे वो सौ जारी करे या फिर पचास रुपए जारी करे या फिर वो दस हजार रुपए जारी करे या फिर एक लाख रुपए जारी करे, बस कोष उसे कितने का रखना है, सिर्फ सौ रुपए का ही रखना है। इसी प्रणाली को बोलते हैं न्यूनतम आरक्षी प्रणाली, क्योंकि इसमें एक न्यूनतम वैल्यू होती है, न्यूनतम वैल्यू के बराबर एक कोष रखना होता है। उसके अलावा आप कितना भी मुद्रा है, रुपया है, वो छाप सकते हैं। लेकिन अनुपातिक आरक्षी प्रणाली में क्या है, अगर आप एक रुपए छाप रहे हैं, मतलब एक रुपए जारी कर रहे हैं, तो एक रुपए के बराबर आपको तुरंत कोष बढ़ाना पड़ेगा। आप सौ रुपए जारी कर रहे हैं तो आपको सौ रुपए के बराबर कोष बढ़ाना पड़ेगा। ओके, तो जितने नोट जारी करेंगे उतने ही आपको कोष बढ़ाते रहना होगा। जैसे कि अमेरिका जितने डॉलर जारी करेगा उसे उसके बदले में एक कोष है बढ़ाना पड़ेगा, मतलब सोना या फिर कुछ भी उसको रखना पड़ेगा। चलिए, तो आपने पहला समझ लिया, ये काफी सिंपल है, मतलब जितने नोट जारी करेंगे उतना ही कोष एक रखना पड़ेगा। ओके, अब हम लोग इसका देख लेते हैं न्यूनतम आरक्षी प्रणाली। इसमें क्या होता है, आरबीआई 1956 से निरंतर इसका उपयोग करती है और आरबीआई जब नए नोट जारी करती है इसके लिए वो एक कोष रखती है। मैंने आपको बताया था ना, एक कोष रखती है, वो कोष है सौ रुपए नहीं होता है। ओके, मैंने अभी एग्जाम्पल के लिए आपको सौ रुपए बताया था। इस सौ रुपए के जगह पर आरबीआई 200 करोड़ रुपए रखती है, कम से कम मिनिमम इतना रखेगी। अगर ज्यादा रखना चाहती है तो वो रख सकती है, लेकिन मिनिमम इतना होना ही होना चाहिए। ओके, ये मिनिमम अमाउंट है, मैक्सिमम अगर वो रखना चाहती है तो रख सकती है, लेकिन 200 करोड़ उसे रखना ही रखना है। अब 200 करोड़ वो किस तरह से रखती है, 200 करोड़ में उसे 115 करोड़ रुपए का सोना रखना अनिवार्य है। मतलब अगर वो 200 करोड़ रखती है ना, तो 200 करोड़ में 115 करोड़ रुपए के बराबर उसे सोना रखना पड़ेगा और पिचासी करोड़ रुपए के बराबर वो विदेश, विदेशी मुद्रा रख सकती है। विदेशी मुद्रा जैसे कि डॉलर हो गया, यूरो हो गया, येन हो गया, इन सभी को वो रख सकती है। ओके, लेकिन 115 करोड़ के बराबर उसको सोना रखना पड़ेगा। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको देखना है और इसको भूलना नहीं है। ओके, अब देखिए, लेकिन आरबीआई एक वित्तीय वर्ष में जब नोट जारी करती है तो मैंने आपको बताया था ना, उसे बहुत सारी चीजें ध्यान रखनी होती हैं। अब ऐसा नहीं है कि वो कितने भी नोट जारी कर ले, तो उसके ऊपर दो रिस्ट्रिक्शन हमने देखी थी। नंबर एक, वो एक फाइनेंशियल ईयर मतलब वित्तीय वर्ष में दस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा के नोट नहीं जारी कर सकती, मतलब इस, इससे कम के जारी करेगी। और दूसरा हमने लिमिटेशन देखा था कि वो वर्तमान नियम के अनुसार वर्तमान नियम के अनुसार दस हजार रुपये का, दस हजार रुपये से ज़्यादा का नोट नहीं जारी कर सकती। ओके, इससे तो ये दो रिस्ट्रिक्शंस हैं। और साथ में अब उसके लिए कह दिया गया कि आप दस हजार करोड़ तक नोट जारी कर सकते हैं एक वित्तीय वर्ष में, तो इसका तात्पर्य यह बिल्कुल नहीं हुआ कि आरबीआई हर साल दस हजार करोड़ रुपए जारी ही जारी करेगी। उसको बहुत बहुत सारी चीजें ध्यान में रखनी होती हैं, जैसे कि मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति को ध्यान में रखते हुए वो नोट जारी करती है, आर्थिक समृद्धि को ध्यान में रखते हुए विनियमन दरें, इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए वो नोट जारी करती है। अगर उसे लगता है जैसे मुद्रास्फीति बहुत बढ़ रही है तो वो नोट जारी नहीं करेगी, क्योंकि नोट अब जब ज़्यादा हो जाएंगे तो फिर से और मुद्रास्फीति बढ़ जाएगी ना, तो वो नोट जारी नहीं करेगी। भले ही वो दस हजार करोड़ तक के जारी कर सकती है, उसके पास पावर है, लेकिन जरूरी थोड़ी ना जिसके पास पावर है वो उसका उपयोग करे। जैसे आपके पास गन है आपके घर में, ओके, लाइसेंसी गन है, अब जरूरी थोड़ी ना आपके पास गन है तो डेली उठा करके ये फायर कर रहे हैं, ओके, जरूरत होगी तब हम उसको फायर करेंगे। अब ऐसा थोड़ी ना आपके पास दस कारतूस रखे हैं तो दस के दस कारतूस डेली छुटाएंगे, नहीं ना। तो इसी तरह ये है, तो आप लोग दोनों प्रणालियां हैं वो आप समझ गए हैं। अब हम लोग कल जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है भारत में जो बैंकों का इतिहास काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और अभी देखिए कई सारे बैंकों का मर्जर हुआ है, तो मैं आपको बताऊंगा कैसे मर्जर हुआ है, और ये टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बताऊंगा पहली बैंक इंडिया में कौन सी स्थापित की गई थी और वर्तमान में कितनी है पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और उनका क्लासिफिकेशन। तो कल का लेक्चर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको कल लेक्चर दस बजे दस बजे सुबह आपको मिल जाएगा। डेली दस बजे आप आइए, आपको लाइव मिलेगा, आप लोग लाइव देख सकते हैं। देखिए मैं डालता हूँ और आप लोग मुझसे लाइव चैट भी कर सकते हैं। अगर आप लोग मुझसे टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो सर्च करिए club ias aspirant, ये हमारा चैनल है। जैसे आप सर्च करेंगे आपको इसका लोगो दिख जाएगा और हमारे चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, आपको वहाँ पर सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। ओके, और अगर आप लोग इस सीरीज देखना चाहते हैं economics की पूरी, तो आप लोग यूट्यूब पर सर्च करिए करिए club ias aspirant या फिर economics by R G sir, जैसे सर्च करेंगे आपको मेरी पूरी सीरीज मिल जाएगी। ओके, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। देखिए मैं आपको economics इतने ईजी तरह से पढ़ाता हूँ कि आप कभी भी नहीं भूलने वाले। ओके, चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ।